उत्री इसराइल हिजबुला के हमलों से वीरान हो चुका है यहां पर चारों तरफ खंडर पड़ी इमारते और जहां ताँ छिपे बैठे आईडिएफ के जवान है लाखों की संख्या में रहने वाले सेटलर्स अब यहां से जा चुके हैं और मौजूदा हालातों को देखकर ऐसा लगता है कि शायद ही उत्री इसराइल का बॉर्डर इलाका फिर से आबादी से गुलजार होगा क्योंकि उत्री इसराइल के बॉर्डर इलाकों में हिजबुला लगातार भीशन हमले कर रहा है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने नियोट मौर्दचाय पर भी हमला कर दिया है और ये पहली बार है जब हिजबुल्ला ने इस सेटल्मेंट को निशाना बनाया हो हिजबुल्ला ने इस हमले का एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें हिजबुल्ला के कुछ लड़ाके पहले तो रॉकेट को लाउंचर में फिट करते हुए नजर आते हैं और फिर ये लड़ाके एक के बाद एक करके इन रॉकेट्स को फायर कर रहे हैं और ये रॉकेट्स दूर बनी आईडियाफ की पोस्ट पर जाकर गिरते हैं इसी बीच एक रॉकेट आईडियाफ के एक सेनने टावर पर जा टकराता है इसके बाद रात के अंधेरे में हिच्गुला के लड़ाके ताबर तोड़ तरीके से रॉकेट्स फायर करते हुए नजर आ रही है इसके बाद रही है बड़ी बात यह है कि नियोट मौर्दिचाय सेटलमेंट केरियत शमोना के दक्षिनपूर मिस्थित है जो उत्री अलजलील का हिस्सा है और यह इलाका लेबनान बॉर्डर से करीब 6 किलोमीटर की दूरी पर है आपको बता दें कि हिजगुला ने जाूरा इलाके में भी कई राउंज कत्यूशार रॉकेट दागे हैं इसके साथ ही मर्ज, सुमाका और रासरलीन इलाकों पर रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट फायर किये गए हैं यहां तक कि हनीता सेन ने चौकी पर भी हिजगुला ने गोला बारूत दागा है मौई इसराइली मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि हिजगुला ने इसराइल पर सौ से ज्यादा रॉकेट दागे हैं इसको लेकर किरियच शमोना के मेर ने चैनल 13 से पुष्टी की है कि हिजगुला के हमलों में पांच नए सेटलर्स यूनिट शती ग्रस्त हुए हैं इसके अलावा गलीली, किरियच शमोना, डिशौन, बेखलेल और तेलहाई में करीब 12 आग बुजाने वाली टीमों को रवाना किया गया इसराइली मीडिया के मताबिक ये आग सेटलमेंट्स और खेती वाली जमीन पर फैल गई थी इसराइली मीडिया का कहना है कि अकेले 65 रॉकेट्स गलीली पैनहंदेल इलाके पर दागे गए थे जबकि कुछ रॉकेट्स खुले इलाके में आकर गिरे थे जिस से आग लगने की घटनाए हुई है आईडियाफ के मताबिक एक प्रोजेक्टाइल शेतूला के बॉर्डर के पास और पांच रॉकेट्स पस्चिमी वेस्टन गलीली के जारीद में फायर किये गए थे और इसके बाद शाम को एक एंटी टैंक गाइड़ मिसाइल किरेक्श शमोना इलाके में दागी गई जबकि 30 रॉकेट्स गलीली पन अंदेल पर फायर किये गए हाला कि IDF का कहना है कि हजबुला के हमलों से कोई नुकसान नहीं हुआ है और इन हमलों के बीच IDF ने हेजबुला के हमलों पर पलटवार भी किया है IDF के मताबिक इसराइल के लड़ाकु जेट्स ने दक्षणी लिपनान के कोनीम और काबरिका में बने लाँचर्स को एर स्ट्राइक में उड़ा दिया IDF ने इसका वीडियो भी जारी किया है आपको बता दे कि जिस वक्त हिजबुला उत्री इसराइल को दहला रहा था उसी दोरान इराक से एक ड्रोन इसराइल की तरफ फायर किया गया था जिसे IDF ने मार गिराने का दावा किया है इस हमले को लेकर IDF का कहना है कि पूरवी दिशा से एक ड्रोन इसराइल की तरफ बढ़ रहा था जिसे इसराइली एर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया है। ये ड्रोन इसराइल के एर स्पेस में एक घुस नहीं पाया था। आपको बता दे कि इरान समर्थित इराकी मिलीशिया ने इस ड्रोन हमले की जिम्मेदारी ली है और इससे पहले भी इराकी प्रतिरोधी समू इसराइल पर दर्जनो ड्रोन हमले कर चुका है।